करती हूं कि वो आएं और इस प्रतिच्छारत विशाल जन्सभा को संबोधीत करें भारत माता की भारत माता की भारत माता की सब भाया बहने काई राम राम आप सबहें हमरे लिए ही याँ पे सुबहें से अगरत हो हम आप सबहें के करजामा डूबगन आपके इस कर्ट को मैं और ज़्यादा मेहनत करके चुकाऊंगा साथियों चार जून बहुत दूर नहीं है आज पुरा देश जानता है पूरी दुनिया जानती है कि मोधी सरकार की हैट्रीक बनने जा रही है नई सरकार में मुझे गरीबों के लिए युवाओं के लिए महिलाओं के लिए किसानों के लिए बहुत सारे बड़े फैसले लेने है और इसलिए मैं बराबंकी और मोहनलाल गंज के लोगों से आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ साथ्यों आठ्ट आपके एक तरफ देश हित के लिए समर्पित बीजेपी एंडिये इसका गड़बंदन है और दूसरी तरफ देश में अस्सीरता पदा करने के लिए इंडि गड़बंदन मैदान में है जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ रहा है ये इंडि वाले तास के पत्तों की तरह बिखरना शुरू हो गए हैं यहां जो बभुवाजी है बभुवाजी यानि हमारे समाजवादी सहजादे अब उन्होंने एक नई बुवा की शरण लिये है ये उनकी नई बुवाजी है बंगाल में और ये बंगाल वाली बुवाजी ने कह दिया है इंडी वालों को कहा है कि मैं आपको बाहर से सपोर्ट करूँगी इंडी गडबंदन की एक और पार्टी ने दूसरी को कह दिया है खबरदार जो हमारे खिलाब पंजाब में बोला पीम पत को लेकर भी सबके सब मुंगेरी लाल को भी पीछे छोड़ रहे हैं इनके सपनों की इंतहा देखिए कॉंग्रेस के एक नेता ने कह दिया कि राए बरेली के लोग प्रदान मंत्री चुनेंगे ये सुनते ही समाजवादी साज़ादे का दिल ही तूट गया बस आँसू नहीं निकले लेकिन दिल के सारे अर्मा बह गए अब आप बताईए इस आप सब लोग इतने तेज नरार है के सारी बात इस हारा इस हारा न सबन लेते हो अब आप बताईए इस उठपटांग खिच्डी को आप लोग वोट देकर अपना वोट बरबाद करोगे क्या कोई भी अपना वोट बरबाद करना चाहेगा क्या अच्छा होगा योजनाय लेकर आएंगे भाजपा सांसाथ यहां के विकास के लिए ज्यादा काम करेंगे और ये इंडी गडवन्दन वाले अगर वो सांसाथ बनता है तो उसके पास क्या काम होगा उसकी पार्टी उसको क्या काम देगी उसका यही एक मापनन्ड होगा कि तुमने मोदी को एक दिन में कितनी गालिया दी तुमने मोदी को कितनी बड़ी गाली दी क्या तुमारी गाली में कोई ताकत थी क्या ताकि मोदी परिशान हो जाए अगर आपने इंडी गडवन्दन के सांसत को चुना तो उसको यही काम होगा सुबह उठो मोदी को गाली दो दो पर मैं दो गाली दो शाम को चार से वार जाग दो और फिर सो जाओ आप मुझे बताईए भाई आपको अपने घर में अगर किसी सहाय के जरूर पड़ती हो आपके दुकान में, आपके व्यापार में तो आप उसको लेंगे और कहेंगे भेई ये दस काम करने हैं तुमको तुम्हें इतना तंखा मिलेगा मेरे ये काम तुझे फूरे करने है कोई ऐसा आज में रखेगा कि तुमको मेरी दुकान के बार खड़े रहना है और सामने वाले को बद गाली देते रहना है इसके लिए कोई तंखा देगा क्या क्या गाली देने के लिए हम किसी को रखते हैं क्या ते गाली देने वालों की जरूरत क्या है भई आपको तो काम करने वाले सांसच चाहिए आपका भरा करने वाले सांसच चाहिए पांच साल मोदी को गाली देने वाले नहीं छेत्र का भिकास करने वाले सांसच चाहिए और इसके लिए आपके पास एक ही विकल्प है और इसलिए बारा बंकी से बेहन राजरानी रावट जी और मुहरलाल गंच से भाई कौशल किसोर जी को हर बूत पर विजय ही बनाना है साथियों जब देश में दमदार सरकार होती है तो फर्क भी साफ साफ दिप्ता है कमजोर सरकार का क्या है कमजोर सरकार का पूरा फोकस इस बात पर होता है कि किसी तरह उनकी गाड़ी चलती ने समय पूरा हो जाए आप मुझे बताईए आहां नवजवान भी है किसान भी है तो बड़ी आसानी से समझ जाएंगे आप मुझे बताईए हंड्रेट सिसी के एंजिन से सो सिसी के एंजिन से आप हजार सिसी की रफ्तार ले सकते हैं क्या आपको विकास की तेज रफ्तार चाहिए तो वो सिरफ दमदार सरकार ही दे सकती है बीजेपी सरकार ही दे सकती है साथियों भाजबा की दमदार सरकार का मतलब क्या होता है ये हमारा अवर बहतर जानता है उससे भला अच्छा और कौन जान सकता है यहाँ बारा मंकी से लोग राम नाम वाली इंट लेकर आयोध्या के लिए पैदल निकले थे जो पहली बार वोट डाल रहे हैं जो युवा है उन्हें पता ही नहीं होगा पांसो साल के इंतजार के बार पांसो साल का इंतजार इस्तिहास की बहुत बड़ी घटना है कि पीडी दरपीडी हमारे पुरवट संगर्ष करते रहे बलिदान देते रहे प्याद की पनाकास्टा करते रहे पांसो साल के बार और वो दिनियाद कीजिए लोग जब हमारे राम लला को टेंट में देखते थे उनके आंसू नहीं सुकते थे और लोग सरकार को जितनी भद्धी भाषा में गालिया दे सके देते थे लेकिन आज पांसो साल का इंतजार खत्म हुआ के नहीं हुआ पांसो साल का इंतजार खत्म हुआ के नहीं हुआ राम लला भग्म मंदिर में बिराजुद हुए के नहीं हुए किसके कारा किसके कारान किसके कारान किसके कारान अरे भाई मोधी मोधी मत करो यह तो आपके एक वोट के कारण हुआ है यह आपके वोट की ताकत है जिसने एक दमदार सरकार बनाई एक मजबूत सरकार बनाई और आपका पांसो साल का इंतजार समापत हुआ आपका वोट पांसो साल का इंतजार खत्ब कर सकता है और इसलिए भाईयों बहनों कमल के निशान पर बटन जबा के आगे भी यह दमदार सरकार बनानी है और दमदार फैसले भी लेने है लेकिन साथियों दूसरी तरह यह कॉंग्रेस वाले यह सपा वाले क्या कह रहे हैं पहले इन्होंने राम लला को टेंट में पहुंचाया फैर वोट अपनी वोट में को खुश करने के लिए इन्होंने कहा यहां मंदिर की जगल कोई तर्मशाला बना दो कोई स्कूल बना दो अस्पताल बना दो अब जब मंदिर बन गया तो उन्होंने इतना पेट में जहर पड़ा पड़ा है इतना जहर पड़ा पड़ा है पता ने उनकी राम से क्या दुश्मनी है राम लला की प्रान पतिश्टा का निमंतरन फुकरा दिया अब यहां सपा के बड़े नेता यहां तक कहते हैं और वो भी राम नौमी के दिन कहते हैं यह राम मंदिर को बेकार बताते हैं बद्दी बद्दी बाते करते हैं और कॉंग्रेस तो राम मंदिर पर सुप्रीम कोड का फैसला पलटने की तैयारी कर रही है सपा कॉंग्रेस वाले जब मैं कहता हूँ न कि बड़े कॉंग्रेस में ही रहने वाले एक नेता ने कहा है कि वे लोग ये कॉड का निर्णाय पलटना चाहते हैं कुछ लोगों नहीं यार ऐसा तो कैसा हो सकता है ब्रह्म में मत रहिए देश जब आजहाजी का अंदोलन कर रहा था ना और देश के टुकड़े करने की बात आती भी तो देश का हर वेक्टी गया देश के तुगधे होते हैं हो गए गने हो गए इन्होंने कर दिया गए कंद तक जा सकते हैं इनका ag record ऐसा है इनके लिए देश बेश कुछ नहीं है भई उनके लिए तो उनका परिवार और पावर यही उनका खेल है सफा कॉंग्रेस वाले सरकार में आए तो राम लला को फिर से टेंट में भेजेंगे और मंदिर पार बुल्डोजर चलवा देंगे क्या योगी जी से यही चिखना है क्या अरे जेरा योगी जी से टूसन लो बुल्डोजर कहां चलाना कहां नहीं चलाना साथ योग ये चुनावी सभा के लिए मैं कहने के लिए नहीं आया मुझे चिंता है क्योंकि उनका ट्रेक रकोर ऐसा है यही इनकी साजिस है अब आसे लोगों को अगर आप वोड़ दे सकते हैं क्या ऐसे लोगों को वोड़ दे सकते हैं क्या साथियों ऐसे लोगों तो वोट तो छोड़िए ऐसी सजा करनी चाहिए ऐसी सजा करनी चाहिए उनकी जमानत जब्त हो जाए साथियों सपा कौन्स केस के लिए अपने वोट बेंग से बड़ा कुछ नहीं है और जब मैं इनकी पोल खोलता हूं तो ये बेचेन हो जाते हैं नीन हराम हो जाती हैं लेकिन फिर क्या करते हैं जैसे बहुत बुखार चड़ जाए न तो वह आज में कुछ भी बोलता है ये भी कुछ भी बोलना शुरू करते थे ऐसी गालिया देते हैं आप मुझे बताईए बाबा साहम आम बेड़ कर जब संभिधान बन रहा था तब धर्म के आधार पर आरक्षण के सबसे बड़े विरोधी थे धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं होगा ये संभिधान सबाने नेने किया था और सोच विचार करके किया था अरे इतने ही नहीं इनके परनाना ने भी धर्म के आधार पारक्षन का विरोध किया था लेकिन दस साल पहले यहाँ यूपी में इन लोगों ने धर्म के आधार पर आरक्षन देने की कोशिश की थी और करना तका मैं तो कर दिया करना तका को उन्होंने अपनी लेबोरेटरी बनाया है इन्होंने करनाशका में क्या किया जितने मुसल्मान थे उन सब मुसल्मानों को रातो रात